हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मेघा और आप सभी का स्वागत है twinsbabymamma.com channel पर। आज हम बात करेंगे कि हमें twins pregnancy में कितने ultrasound करवाने चाहिए और कब करवाने चाहिए और क्यों करवाने चाहिए और इनको करवाने से हमको क्या फायदे हैं। और हम ये भी जानेंगे कि अगर हम नहीं करवाते हैं तो हमको इनका क्या क्या रिजल्ट मिल सकता है फ्यूचर में। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब हम बात करेंगे कि आपको पहला ultrasound कितने वीक में करवा लेना चाहिए। तो आपको जो पहला ultrasound है 6 से 9 वीक के बीच में करवा लेना चाहिए। इससे आपको क्या क्या फायदे होंगे? इससे आपको जो है बेबी की धड़कन का पता चलेगा और इससे आपको बेबी की लंबाई का पता चलेगा, बेबी का विकास सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है उसका मेजरमेंट पता चलेगा और आपको जो है एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट भी पता चलेगी। मतलब आपको जो है आपकी डिलीवरी डेट भी क्लियर हो जाएगी, आपका बेबी कब तक आ सकता है, ठीक है। और आपको ये भी पता चलेगा कि आपकी मल्टीपल प्रेगनेंसी है या फिर आपकी twins pregnancy है या फिर आपकी सिंगल प्रेगनेंसी है। और आपको ये भी जानकारी होगी कि आपके जो बेबी है वो गर्भाशय में ठीक जगह है या नहीं है, या फिर कहीं वो ट्यूबलर में तो नहीं है, या फिर कहीं एक्टोपिक प्रेगनेंसी तो नहीं है। ये सारी बातें आपको जो है पहले ultrasound में बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। तो आपको जरूर करवाना चाहिए, आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि आपकी जो प्रेगनेंसी है वो कौन सी प्रेगनेंसी है, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि हमें दूसरा ultrasound कौन से वीक में करवा लेना चाहिए। जो हमें दूसरा ultrasound है वो हमको 18 से 22 वीक के बीच में जरूर करवा लेना चाहिए। इससे हमको क्या क्या फायदे होंगे? इससे हमको ये फायदा होगा, हमको ये पता चल पाएगा हमारे जो ट्विंस बेबी है वो किस तरह से विकसित हो रहे हैं, उनके प्लासेंटा की पोजीशन क्या है, उनके अंग जो है वो सही से विकसित हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। यहाँ पे आपको एक चीज और क्लियर होगी, देखिए प्रेगनेंसी में कई टाइप होते हैं प्रेगनेंसी के, जैसे नॉन आइडेंटिकल प्रेगनेंसी है या फिर आइडेंटिकल प्रेगनेंसी है या फिर कंजॉइंट प्रेगनेंसी है। तो कई सारे प्रकार होते हैं जिसमें आपको ये क्लियर हो जाएगा आपकी जो twins pregnancy है वो किस टाइप की प्रेगनेंसी है, कहीं आपकी हाई रिस्क प्रेगनेंसी तो नहीं है। ये जो प्रेगनेंसी के टाइप होते हैं इसमें मैं आपके लिए एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं आपको डिटेल में समझाऊंगी। यहाँ पे अगर बताऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, फिलहाल में मैं आपको यहाँ पे शॉर्ट में ही समझा देती हूँ। अगर आपकी जो है हाई रिस्क प्रेगनेंसी होती है वो भी आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। तो डॉक्टर जो है आपको यहाँ पे अपने हिसाब से सजेस्ट करेंगे कि आपको बेड रेस्ट करना चाहिए, कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो आपको ये जरूर करवाना चाहिए। और आपको यहाँ पे एक चीज और क्लियर होगी कि कहीं आपके जो बेबी को है गर्भ में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, कहीं उसको कोई बीमारी तो नहीं हो रही है, या फिर दोनों बच्चों का ग्रोथ ठीक हो रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि एक बच्चा ज्यादा ग्रो कर रहा हो दूसरा बच्चा कम ग्रो कर रहा हो। आपको ये भी क्लियर होगा कि दोनों बेबी जो है एक ही प्लासेंटा में है या फिर अलग अलग है, या फिर उनकी पानी की थैली एक ही है या फिर अलग अलग है। आपको बहुत सारी नॉलेज मिलेगी जो आपको जरूर पता होनी चाहिए अगर आपकी twins pregnancy है तो। कभी कभी ऐसा भी होता है कि जो हमारा प्लासेंटा है वो कभी कभी जो है बच्चेदानी के मुंह पर भी आ जाता है, तो जिस वजह से आपको डॉक्टर जो है ज्यादा बेड रेस्ट के लिए बोलते हैं, तो आपको जरूर करवाना चाहिए जिससे आपको सारा जो है क्लियर हो जाए। अब हम बात करेंगे कि हमको तीसरा जो ultrasound है वो कौन से महीने में करवा लेना चाहिए। अगर आप चाहें तो 7.5 महीने में भी तीसरा ultrasound करवा सकती हैं। इससे आपको क्या फायदा होगा? इससे आपको ये पता चलेगा कि आपकी जो है बेबी का वजन कितना है और बेबी की पोजीशन है वो क्या है, और जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है वो कितना है, कैसा है, ठीक है कि नहीं है, सब आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
और आपको ये भी पता चलेगा कि लगभग अब आपकी जो है डिलीवरी में लगभग कितना टाइम रह गया है, ठीक है। अगर आप ये तीसरा ultrasound 9वें महीने में करवाती है तो इससे आपको ये फायदा होगा, आपकी बेबी की पोजीशन क्लियर होगी कि आपका बेबी ब्रीच पोजीशन में है या फिर सिफेलिक पोजीशन में है या कौन सी पोजीशन में है, ताकि आपको ये क्लियर हो सके कि आपकी जो आने वाला टाइम है उसमें आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि अगर हम ultrasound नहीं करवाते हैं तो हमको क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। देखिए, जैसा कि मैंने आपको बोला कि हमारी जो twins pregnancy होती है वो हाई रिस्क प्रेगनेंसी ऑलरेडी होती है, तो आपको इसमें बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी चाहिए। मान लीजिए अगर आप जो है पूरे मंथ या फिर शुरू से लेकर लास्ट तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, ठीक है, और आप ultrasound नहीं करवाती हैं तो क्या होगा, कभी कभी ऐसा होता है कि हमको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है पूरी प्रेगनेंसी, लेकिन हमारे बेबी को प्रॉब्लम हो रही होती है। जिसमें मैंने अपना एक वीडियो शेयर किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि मेरी एक लापरवाही की वजह से मेरे बेटे को क्या क्या प्रॉब्लम हुई थी, क्योंकि मैंने भी twins pregnancy में मुझे कोई दिक्कत नहीं थी और मैंने कोई भी ultrasound कोई खास नहीं करवाए थे, बस जब मन किया तब करवा लिए, जब मन नहीं किया तब नहीं करवाए थे, बस ये सोच के कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ तो मेरे बच्चे भी ठीक है। और अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप उसको एक बार जरूर देखें ताकि आपको ये क्लियर हो कि हमको twins pregnancy में ultrasound क्यों करवाने चाहिए, ठीक है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि हमारी जो प्रेगनेंसी होती है वो उसमें जो है बच्चे एक ही थैली में होते हैं, उनका प्लासेंटा एक ही होता है और उनको सब कुछ एक ही प्लासेंटा से मिल रहा होता है। इससे क्या होता है कि कभी कभी ऐसा भी होता है कि एक बच्चे की ग्रोथ सही होती है, एक बच्चे को ज्यादा मिलता है, एक बच्चे को कम पोषक तत्व मिल रहे होते हैं, तो एक बच्चा बहुत कमजोर हो रहा होता है, एक बच्चा बहुत तगड़ा हो रहा होता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं और ये सब हमको जो है ultrasound के थ्रू ही पता चलेंगी। कभी कभी ऐसा होता है कि twins pregnancy high risk pregnancy हो जाती है, जिसमें डॉक्टर हर 8वें दिन ultrasound करते हैं, हर 8वें दिन चेकअप करते हैं, तो आपको बिल्कुल करवाने चाहिए। अगर आप जो है इस समय लापरवाही करती हैं तो आपको आने वाले टाइम पे फ्यूचर में बहुत कुछ झेलना पड़ सकता है। तो प्लीज इसलिए मैं आपसे बार बार कहूंगी, अगर आपकी twins pregnancy है तो आप बिल्कुल भी लापरवाही ना करें। जैसे आपको डॉक्टर सजेस्ट करता है आप जरूर ultrasound करवाएं, अपना जरूर ध्यान रखें ताकि आपकी पूरी प्रेगनेंसी हेल्दी और हैप्पी रहे। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि जिन लोगों की twins pregnancy है और उनको जानकारी नहीं है वो तो उनको भी जानकारी मिले और उनकी भी प्रेगनेंसी हेल्दी और हैप्पी रहे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मैं कोई भी नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पे आए। मेरे चैनल पे आपको twins pregnancy से रिलेटेड या फिर प्रेगनेंसी से रिलेटेड और ट्विंस बेबी से रिलेटेड वीडियो मिलते रहेंगे। तो thank you friends, मिलते हैं अगले वीडियो में।